मथुरा से अगली खबर है, जहाँ आपको बता दें कि थाना मगोर्रा के गाँव फोडर में राजस्थान आबकारी विभाग ने छापा मारकर देसी शराब को बरामद किया है। एक महिला को जेल भेजा गया है। थाना मगोर्रा के गाँव फोडर में राजस्थान की देसी शराब बिकने का मामला बार-बार संज्ञान में आ रहा था। वहीं सूचना पर राजस्थान आबकारी विभाग ने फोडर गाँव में छापा मारकर ये कार्रवाई की है। गाँव की ही रहने वाली राजेश्वरी के घर पर यह छापा मारा गया है। तो वहीं छापेमारी के दौरान राजस्थान मार्का देसी शराब के एक सौ बानवे क्वार्टर बरामद किए गए। आबकारी विभाग की टीम ने राजेश्वरी के खिलाफ मगोर्रा थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई है, जिसके चलते महिला को जेल भेज दिया गया है।
महोदय के दिशा निर्देशों में मथुरा में अवैध शराब के विरुद्ध एक अभियान चलाया जा रहा है। उसके तहत हमने ग्राम फोडर में दबिश दी थी, वहाँ से एक महिला को गिरफ्तार किया है और उसके कब्जे से अवैध शराब बरामद हुई है।
सर कितनी अवैध शराब बरामद की है?
एक सौ बावन पौवे बरामद हुए हैं ढोला मारू राजस्थान में।
डीएम नेहा जैन को सीडीओ सौम्या पांडे और एडीएम जगदम्बा प्रसाद गुप्ता के साथ बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण करना था। वो पहुँचे। उन्होंने सिकंदरा तहसील क्षेत्र के प्राथमिक विद्यालय जैसलपुर महादेवा में पहुंचकर बनाई गई बाढ़ चौकी का निरीक्षण किया। यहाँ पर उन्होंने बाढ़ चौकी प्रभारी को निर्देशित किया कि बाढ़ प्रभावित गांवों में निरंतर संपर्क बनाए रहें, तो वहीं बाढ़ प्रभावित परिवारों को निर्धारित स्थानों पर पहुंचाकर उनके खान-पान, राशन व्यवस्था दुरुस्त कराने की भी बात कही। बता दें आपको कि सिकंदरा तहसील क्षेत्र के जैसलपुर महादेवा, पिचौरा, खोजारामपुर, बांगर, गौरी रतन बांगर, बेहमई, बिझरा, सिकंदरा बांगरपुर आदि गाँव में बाढ़ की जो स्थिति है वो खराब हो चुकी है। बाढ़ की चपेट में आने से ये सभी गाँव त्राही त्राही में हैं। इसमें सभी व्यवस्थाएँ पहले से ही दुरुस्त कर ली गई थी। बता दें आपको कि डीएम ने जैसलपुर महादेवा गाँव पहुंचकर ग्रामीण जनों से बाढ़ के संबंध में बातचीत की और उनकी समस्याओं को सुनकर उनके निस्तारण के संबंधित अधिकारियों को निर्देश भी दिए। डीएम ने लोगों को आश्वस्त किया कि हर संभव प्रशासनिक मदद मुहैया कराई जाएगी। तो वहीं राजस्व कर्मियों को तैनात किया गया है। किसी भी प्रकार की परेशानी होने पर अवगत कराने की बात भी ग्रामीणों से कही गई है। उन्होंने एसडीएम सिकंदरा आदेशित किया है कि बाढ़ग्रस्त गांवों में लोगों को तत्काल राहत प्रदान की जाए।
बड़ी समस्या यहाँ पर पानी की वजह से और लगातार बाढ़ चल रही कल से और यहाँ कोई भी प्रशासन का यहाँ पर कोई वक्त भी आया नहीं। आए थे जैसलपुर में, लेकिन गाँव नहीं आए।
अच्छा किस किस प्रकार की समस्याओं से जूझना पड़ रहा है आपको?
बहुत समस्या बाढ़ की वजह से। सबसे पहली बात घरों में पानी अंदर चला जाता और काफी परेशानी यहाँ पर कीड़े मकोड़े सर वगैरह अंदर घुस जाते हैं।
अच्छा जिनके घरों में पानी घुस चुका है वो लोग कहाँ गए हैं?
अब ऊँचे वाली जगह पर जा रहे सभी लोग गल्ला पानी लेके अपना।
प्रशासन की तरफ से कोई इंतजामात किए गए गाँव में?
नहीं, अभी कोई इंतजाम नहीं तो नहीं।
कोई यहाँ पर आया कोई अधिकारी गाँव में?
अभी अभी आए थे घंटा पहले जैसलपुर से होकर लौट गए।
देखिए यहाँ पे जनपद Kanpur-Dehat में हमारी दो तहसीलें हैं जो मुख्यतः बाढ़ प्रभावित रहती हैं, भोगनीपुर तहसील और एस ये सिकंदरा तहसील है। यहाँ पे हम लोग पहले से ही सब लोग अलर्ट हैं। हम लोग दो महीने पहले से ही हम लोग एक्शन प्लान बना रखे हैं और we were all ready, क्योंकि ये बहुत ही ग्रेजुअली पानी छोड़ा जाता है। जो चंबल और यमुना का पानी भरता है उसका जो बैक फ्लो होता है वो हमारे जनपद में आता है। तो हम लोग की पूरी समस्त पूरी जो समस्त तैयारियां हैं वो है। हम लोग ने बाढ़ चौकियां बना रखी हैं, सेफ स्पॉट्स आइडेंटिफाई कर रखे हैं जहाँ पे कुछ परिवार आना भी शुरू कर गए हैं। निरंतर हम लोग ने जो आर आईज, लेखपाल, इन सब की पूरी टीम बना रखी है। एसडीएम साहिबान लोग अलर्ट हैं दोनों तहसीलों के। यहाँ पे हम मैंने आज सुबह बाढ़ कंट्रोल रूम का भी विजिट किया था कलेक्ट्रेट में, उसको भी हम लोग सुदृढ़ हम लोग ने।
सोशल मीडिया में इन दिनों एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें टेक्सास के प्लानो में सिक्सिटी वाइन रेस्टोरेंट के बाहर एक महिला को रेस्टोरेंट की पार्किंग में भारतीय अमेरिकी महिलाओं के खिलाफ नस्लवादी टिप्पणी करते हुए देखा जा सकता है। साढ़े पांच मिनट के इस वीडियो में महिला एक व्यक्ति के चेहरे पर वार करती हुई और घटना को अपने मोबाइल फोन में कैद करने वाली दो महिलाओं को इसमें देखा जा सकता है। उसने गोली मारने की भी धमकी दी थी। पुलिस की तरफ से जारी एक बयान के मुताबिक महिला का नाम एस्मेराल्डा अपटन है। उसे गुरुवार को गिरफ्तार कर लिया गया है। महिला पर शारीरिक चोट और आतंकवादी धमकी देने का आरोप लगाया गया था। आपको बता दें कि इस मामले में जांच जारी है। इस घटना को पुलिस ने एक घृणित अपराध के तौर पर लिया है। वहीं वीडियो को सबसे पहले बुधवार देर रात फेसबुक पर शेयर किया गया था। इसके बाद गुरुवार को रेडिट पर प्लानो में कल रात कुछ भारतीय दोस्तों के साथ घटना शीर्षक से एक पोस्ट में वायरल की गई। इस वीडियो अपटन में वहाँ खड़ी महिलाओं से भारत वापस जाने के लिए कहती हुई नजर आती है। इसके बाद महिला दावा करती है कि वो मैक्सिकन अमेरिकी है। उसका कहना है कि इन चार महिलाओं का समूह अमेरिकी नहीं है। और मेरे साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहें Aaryaa News.